Welcome to previous year solution. हम इस सीरीज़ में कर रहे थे SSC CGL 2020 pre में 21 शिफ्ट में एग्जाम हुए थे उन सभी के मैथ सॉल्यूशन। आज हम देख रहे हैं 13 अगस्त शिफ्ट 3 के क्वेश्चंस को और इन सभी के PDF solution हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है। इससे पहले दो वीडियोज़ आ चुकी है सीरीज़ में, 13 अगस्त शिफ्ट 1 की और 13 अगस्त शिफ्ट 2 की। अगर आपने वो नहीं देखे तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो आज की क्लास शुरू करते हैं। हमारे पास सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रेडर 640 kg of rice लेके आया, उसने कुछ पार्ट 20% प्रॉफिट पे बेच दिया, कुछ पार्ट लॉस पे बेच दिया और ओवरऑल इससे प्रॉफिट 15% हुआ। आपको पता है इस क्वेश्चन में हमें सबसे बेस्ट मेथड है एलिगेशन। तो मैंने एक तरफ प्रॉफिट लिख दिया, एक तरफ वो लॉस लिख दिया और ओवरऑल हमारा कितना हुआ, प्रॉफिट हुआ 15% का। स्टार्टिंग में कितना प्रॉफिट था, फर्स्ट पार्ट पे 20% प्रॉफिट, सेकंड पार्ट पे 5% का लॉस। तो यहाँ से एलिगेशन करेंगे तो ये कितनी यूनिट आ जाएगी, आप बोलोगे 5, और यहाँ से कितनी यूनिट आ जाएगी, आप बोलोगे 20। ठीक है, ये नीचे हमारी क्वांटिटी आ जाती है। तो टोटल 25 यूनिट हमारी किसके बराबर गिवन है क्वेश्चन में, 640 kg के। हमें बताना है कितना पार्ट उसने 5% लॉस पे बेचा, तो 5% लॉस पे कितनी यूनिट है, आप बोलोगे 5। तो ये कितना है इसका, 1/5 है, तो इसका 1/5 कर देंगे कितना आ जाएगा, 128 kg, जो कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट है। लेकिन मेरे को आपको यहाँ एक चीज़ सिखानी है। आप देखो, जब भी मैंने 640 का 1/5 किया तो इसको 5 से डिवाइड मत करो। जब भी आपको इसको 1/5 करना है, इसको ट्वाइस कर दो इसका। तो इसको ट्वाइस करना किसी चीज़ का कितना आसान है। इसका 64 का ट्वाइस आप बोलोगे 128 और 0 के साथ 0 और एक पॉइंट लगा लो। ऐसे मैंने क्यों किया, क्योंकि देखो जब मैंने 640 को 1/5 करना है तो मैंने ऊपर और नीचे 2 से मल्टीप्लाई कर दी, तो यहाँ क्या हुआ 5 2 10, ये 0 कैंसिल आउट हो जाएगी और ये सिर्फ इसका ट्वाइस ही बच जाएगा 128। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अलजेब्रा से, x minus 1 by x अगर 1 गिवन है तो x square plus 1 by x square क्या हो जाएगा, 1 का स्क्वायर माइनस है तो प्लस 2 that is 3, और x 4 plus 1 by x 4 निकालना है तो क्या हो जाएगा, 3 का square minus 2 that is 7, और x 8 plus 1 by x 8 है तो क्या हो जाएगा, 7 स्क्वायर माइनस 2। अगर आपने बेसिक अलजेब्रा भी की है तो कोई मुश्किल नहीं है, ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास एक ट्रेन की लेंथ गिवन है, टाइम गिवन है और एक पोल को क्रॉस कर रही है। हमें बताना 450 मीटर ब्रिज को कितने टाइम में पार कर देगी। ठीक है, आपको पता है जब एक पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट को पार कर रही है तो ट्रेन अपनी लेंथ को क्रॉस करेगी, तो हमें ट्रेन की लेंथ बतानी है। Distance equal to speed into time. Speed क्या हमारा 40.5, इसको किलोमीटर पर आवर में, यहाँ सेकंड है यहाँ मीटर है, तो मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेते हैं, 5/18 मल्टीप्लाई बाई 24 सेकंड। बहुत बच्चे यहीं कंफ्यूज हो जाते हैं कि 5/18 से मल्टीप्लाई करें या 18/5 से। तो देखो किलोमीटर पर आवर है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, आप बोलोगे 1000। और नीचे क्या आएगा, एक आवर में कितनी सेकंड होते हैं, आप बोलोगे 60 बाई 60, तो 00 से 00 कैंसिल आउट, ऊपर क्या हुआ, आप बोलोगे 5 बाई 18, दुगना है 2 और 2। आपने देखा जब भी किलोमीटर से मीटर में चेंज करना है तो ऊपर 1000 आएगा, मतलब 5 का मल्टीपल रहेगा, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना कि नेक्स्ट टाइम 5 बाई 18 से करें या 18 बाई 5 से करें। उसके बाद आपने ये चीज़ सेकंड नोटिस करनी चाहिए। देखो इसका डिजिट सम क्या है, 5 और 4 9, इसका डिजिट सम क्या है, 5 और 4 9, इसका मतलब ये दोनों चीज़ 9 से डिवाइड होगी, ठीक है। तो 9 2 जा 18, 9 4 जा 36 और 5 9 5 जा 45, तो 45 हो गया। यहाँ से 12 और 12 पंजे 60, 1 0 कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ कितना बचाएगा 45 मल्टीप्लाई 6, ये कितना आया 240 प्लस 30 270। अब हमारे पास डिस्टेंस क्या है, ब्रिज 450 मीटर का, ट्रेन की लेंथ 270, टोटल करेंगे तो कितना आएगा, आप बोलोगे 720। स्पीड कितनी गिवन है 40.5, इसको 5/18 से 18 ऊपर चला जाएगा। अभी डिवाइड किया था, यहाँ 2 था, यहाँ 4.5 था, ठीक है। इस पॉइंट को हटाओगे तो ऊपर जाएगी, 5 4 जा 20, ऊपर कितना बचा 720 मल्टीप्लाई बाई 4 डिवाइड बाई 45। अगर मैं 45 को दुगना कर लूँ और यहाँ भी दुगना कर दूँ तो ऐसा आप पूछोगे क्यों क्या, देखो मेरे को ये 9 का मल्टीपल दिख रहा है, तो 45 2 जा 90, 90 का कितना गुना है 8 गुना, 8 चौक 32 दूनी 64, ये आपका आंसर आ जाएगा 64, ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री से 3 sec theta plus 4 cos theta minus 4 root 3 0 given, theta बताना है। आप या तो ऑप्शन में से पुट करके देख लो, वरना इसको सोल्व कर लो। जब भी आपके पास ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन आए, आपको एक चीज़ एक फंक्शन में चेंज कर लो। यहाँ कोस थीटा, यहाँ सेक थीटा क्यों है भाई, तो इसको मैं कोस थीटा में चेंज कर लेता हूँ। तो 3 by cos theta plus 4 cos theta minus 4 root 3 is equal to 0। तो जब इस कोस थीटा की पूरी इक्वेशन में मल्टीप्लाई होगी क्या हो जाएगा, 4 cos theta 4 square theta minus 4 root 3 cos theta और प्लस का 3 that is 0। हमें अब दो रूट चाहिए, 4 3 ज़ा 12, जो मल्टीप्लाई करने पे तो 12 दे और प्लस माइनस करने पे माइनस का 4 रूट 3 दे, ठीक है। मैंने देखा 12 एक कंप्लीट नंबर है, दो रूट चाहिए जो कंप्लीट नंबर दे, तो इसका मतलब और प्लस माइनस करने पे रूट 3 दे। अगर मैं अलग अलग वैल्यू ले लेता हूँ, रूट 3 और रूट 2 ले लूँगा, ये मल्टीप्लाई करने पे क्या देगा, आप बोलोगे रूट 6 देगा, जो कि कंप्लीट वैल्यू नहीं है। तो इससे मुझे ये पता चल गया कि रूट 3 की जो वैल्यू है, जो रूट में जो वैल्यू है वो तो सेम है, तो मैंने लगा लिया रूट 3 रूट 3। अब रूट 3 और रूट 3 तो 3 दे दिया, तो बचा क्या हमारे पास 4, तो 2 इसको दे देता हूँ, 2 इसको दे देता हूँ। और मेरे को क्या चाहिए, यहाँ माइनस की वैल्यू चाहिए, दोनों चीज़ माइनस, अगर माइनस माइनस प्लस होके 4 रूट 3 दे देगा माइनस का, और मल्टीप्लाई करेंगे जब इन दो इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 2 जा 4 और रूट 3 माइनस माइनस पॉजिटिव 12 दे देगा। तो मेरे को पता चल गया सिमिलर रूट्स है, तो इसका मतलब ये कंप्लीट स्क्वायर बन रहा है किसी चीज़ का। ये क्या है, 2 कोस थीटा को मैं सी लिख रहा हूँ, 2 सी का स्क्वायर माइनस 2ab, 2 ए क्या हमारा 2c, B क्या हमारा रूट 3, और 3 को क्या लिख सकते हैं रूट 3 का स्क्वायर that is 0। तो ये क्या बन गया 2 कोस थीटा माइनस रूट 3 का होल स्क्वायर। कोस थीटा यहाँ से क्या निकलेगा, आप बोलोगे रूट 3 बाई 2। कोस थीटा रूट 3 बाई 2 किस पे होता है, आप बोलोगे जब हमारा थीटा कितना हो, जब हमारा थीटा 30 डिग्री होता है, ऑप्शन नंबर सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास टाइम एंड वर्क से, एक मैन एक वीमेन दोनों मिलकर काम कर देते हैं 66 डेज़ में, ठीक है। उन दोनों की एफिशिएंसी भी दे दी, बहुत आसान सवाल है। तो हमें बताना 6 मैन और इतने 2 वीमेन कितने दिन में काम पूरा कर देंगे। तो हमें डेज़ निकाले, तो आपको पता है डेज़ क्या होता है, वर्क बाय एफिशिएंसी। तो वर्क किससे निकलेगा, एक मैन, एक वैन और एक वीमेन, ठीक है। कितने डेज़ में काम पूरा करें, 66 डेज़ में। और हमें कितने दिन में करवाना, 6M plus 2 women, और मैन और वीमेन की एफिशिएंसी भी है, ये मैन है ये वीमेन है, ठीक है। तो एम और डब्ल्यू की जगह मैं पुट कर दूंगा तो ऊपर क्या जाएगा, 3 + 2 मल्टीप्लाई बाई 66 डिवाइड बाई, आपने देखा 6 3 जा 18 प्लस में 2 जा 4। इतना ही देखते आपको समझ जाना चाहिए क्या, 8 और 4 नीचे 22 आ रहा है और 5 इंटू 66 ऊपर 5 का मल्टीपल रहेगा। कोई और ऑप्शन है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो एक यही आंसर आएगा। वैसे भी दिख रहा है आपको 22 दिए जाएगा तो 3 5 जा 15, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपका अलजेब्रा से आपको पता है x square plus 1 by x square यहाँ से निकालना है, तो क्या करना है, इसमें 2 ऐड करना है, 7 + 2 रूट 2 7 29 किसका होगा, आप बोलोगे 27 का। उसके बाद x minus 1, minus की वैल्यू चाहिए, x minus 1 by x तक। यहाँ पे अगर प्लस होता तो हम प्लस कर, लेकिन माइनस चाहिए तो 27 माइनस 2 का whole root 225 that is 5। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, एक ट्रेन ट्रैवल कर रही है 370 किलोमीटर यूनिफॉर्म स्पीड से। 100 किलोमीटर के बाद एक टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है जिसकी वजह से उसकी स्पीड 5 किलोमीटर प्रति घंटा डिक्रीज हो जाती है और जिसकी वजह से ट्रेन जो हमारी 36 मिनट लेट हो जाती है। देखो 370 में से 100 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया तो 270 किलोमीटर डिस्टेंस बच गया। उसकी स्पीड मान लो पहले x थी और अब क्या होगा 270, अब x minus 5 decrease होगी स्पीड और टाइम में डिफरेंस कितने का आया, आप बोलोगे 36 बट है 60, अगर मैं आवर में कन्वर्ट कर लूँ तो ये 12 3 36 और 12 5 60, ये क्या डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो यहाँ भी टाइम है, यहाँ भी टाइम और टाइम का डिफरेंस मैंने सामने लिखा। ये देखो पहले x speed थी और अब x minus 5 होगी, डिनोमीटर कुछ कम हो गया तो इसका मतलब ये वैल्यू वाली बड़ी होगी। जे फॉर एग्जांपल अगर 1/2 और 1/3 है, अगर हमारा डिनोमीटर छोटा है तो ये वाली वैल्यू बड़ी, आपको पता है ये 50% होता है। अगर डिनोमीटर बड़ा है तो ये वाली वैल्यू छोटी है आपकी, ये आपको पता है 33.33% है। तो ऐसे ही ये वाली चीज़ आगे आनी चाहिए और ये वाली चीज़ पीछे आनी चाहिए। तो मैं इसको ऐसा साफ साफ लिख लेता हूँ, एक सेकेंड। तो मैंने देखा 270 डिवाइड बाई x minus 5 में से जब मैं 270 बाई x reduce करूँगा तो मेरा 3/5 आना चाहिए। तो अगर हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी जो कि बहुत मुश्किल हो जाएगी सोल्व करनी। तो मैं इसको ऑप्शन में से उठा के x को सेटिस्फाई करा देता हूँ। अगर मैं 48 को पुट करूँगा, 48 माइनस 5 43 आ जाएगा, तो 270 बाई 43 जो कैंसिल होना नहीं है पॉसिबल, तो ये ऑप्शन 1 कैंसिल। 45 माइनस 5 35 आ जाएगा, 270 माइनस 35 यहाँ आ जाएगा 270 माइनस 45। इसको कैंसिल आउट करने लगे तो क्या आ जाएगा आपका, ये बोलोगे 6 गुना है और ये यहाँ से कितना आएगा, अगर आप काटोगे तो 5 से 5 5 जो 25, उसके बाद 5 2 5 4 जो 20, उसके बाद 5 7 जो 35, तो कितना आएगा 54 माइनस 42 डिवाइड बाई 7, नीचे 7, यहाँ हमें 5 चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन देखो हमारा क्या है 40, अगर हम इसको 40 पुट करेंगे तो 270 बाई 40, ये यहाँ कैंसिल नहीं होगा तो ये भी नहीं हो सकता। तो लास्ट ऑप्शन बचता हमारे पास 50 को रखते हैं, रख के देखते हैं। तो मैंने जब 50 को पुट किया तो 270, 50 माइनस 5 क्या होगा, 45 माइनस 270 बाई 50। तो आप देखो ये कितना गुना है। आप बोलोगे अगर 4 को 7 पे ले जाओ, 4 7 28 हो जाएगा, लेकिन यहाँ तो 27 तो कम ही होगा, तो 4 6 24 और 5 6 30, तो यूनिट डिजिट भी 0 आ रही है, तो ये 6 गुना है। अगर 45 को ऐसे लिख देते हैं 40 प्लस 5 और इसको 6 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो क्या है, 240 प्लस 30 270 ही आया हुआ है, तो ये 6 गुना पे चला जाएगा पूरा। तो 6 माइनस 0 से 0 कैंसिल आउट, 27 बाई 5, ये कितना आ जाएगा, 5 6 जा 30 माइनस 27 बाई 5, ये कितना आएगा 3 बाई 5। तो आपको सेटिस्फाई कर देगी ये एक्स की वैल्यू। तो स्पीड क्या आ गई 50। आप इसको और कैसे कर सकते हैं सॉल्व, तो मैं एक बार करके दिखा देता हूँ, मैं एक बार क्लीन कर लेता हूँ इसको। ये देखो हमने देखा कि हमारे जो डिस्टेंस ट्रैवल करना है 370 में 100 किलोमीटर ट्रैवल होगा तो कितना बचेगा 270। डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड बाय टाइम। स्पीड पहले एस थी और अब क्या हुआ, एस माइनस 5 डिक्रीज होगी कुछ स्पीड, तो डिफरेंस क्या है स्पीड में जो हमारा डेल्टा है वो कितना आया 5। आप बोलोगे टाइम में डिफरेंस कितना है 36 मिनट का, 36/60, इसको काट लो, 12 3 36 और 12 पंजे 60 और 3 से ही जाएगा तो 90, तो यहाँ क्या आएगा उसके बाद और 12 पंजे 60, ठीक है, 90 multiply by 25 is equal to S, S minus 5। यहाँ भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, एस को एस से मल्टीप्लाई करो तो एस स्क्वायर बनेगा। तो हम एक ऐसी वैल्यू सोच रहे हैं जो एस की जो सेटिस्फाई कर दे। इसको देखो ध्यान से, 90 क्या लिखा है 45 मल्टीप्लाई बाई 2 बाई 25। अगर मैं इसको 2 को यहाँ मल्टीप्लाई कर लूँ तो कोई दिक्कत, आप बोलोगे नहीं, 45 मल्टीप्लाई बाई 50, तो यही चाहिए मेरे को, एक एस और एक एस माइनस 5। तो एस मेरा 50 आ गया और 5 कम कर देंगे 50 में से तो एस माइनस 5 45 आएगा, तो एस 50 को सेटिस्फाई कर देगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर 4 ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रिपीटेड पैटर्न पे, तो सभी को आता भी होगा। यहाँ से यहाँ से 11 नंबर है, यहाँ से यहाँ तक उसकी 56 एवरेज है। पहले 3 नंबरों की एवरेज जो दे रखी है वो दे रखी है 52, नेक्स्ट 5 की दे रखी है इसने 60, ठीक है। उसके बाद 9th 10th और 11th number में रिलेशन दे रखा है इसने। इसने बोला कि 9th number और 10th number है जो 3 और 1 ज़्यादा 11th number से, 11th number से ज़्यादा, तो 11th number को ही मैं एक्स मान लिया, तो 10th number कितना है एक्स प्लस 1, एक ज़्यादा, और 9th number क्या है मेरा, आप बोलोगे एक्स प्लस 3, 3 ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ डेविएशन देखो, यहाँ 56 है, यहाँ 52 है, कितना का -4 का, कितने नंबरों पे, 3 नंबरों पे, ठीक है। प्लस 60 है और 56 है, 60 और 56 में प्लस 4 का, कितने नंबरों पे, 5 नंबरों पे, ठीक है। उसके बाद ये 3 नंबर आ गए, x plus 3 plus x plus 1 plus x, ये 3 नंबर लिए, हर किसी के पास 56 है तो 3 नंबरों के पास 56 मल्टीप्लाई बाई 3 और साथ में ये डेविएशन है, तो ये यहाँ से -12 plus 20 plus 4 plus 3x is equal to 56 by 3। यहाँ से कितना आ जाएगा, आप बोलोगे 20 में से 12 गया तो 8 और 12, ठीक है। तो 3x plus 12 कितना आ गया यहाँ से 56, 3 से काट देते हैं इंटू 3, 3 से इस क्वेश्चन को काट देते हैं, तो x plus 4 is equal to 56। तो x यहाँ कितना निकल के आ गया आपका 52। हमें बताना क्या है, हमें बताना कि 9th और 10th की एवरेज बतानी। 9th number क्या हमारा x plus 3, 9th और 11th क्या है x, तो x plus 3 plus x divide by 2। आप बोलोगे x plus 3 by 2, 3 by 2 कितना होता है, आप बोलोगे 0.5 1.5। x क्या हमारा 52, तो हमारी एवरेज क्या आ जाएगी फाइनल 52 प्लस 1.5 कितना आया 53.5। ये आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारे पास क्या है, एक शॉपकीपर ने मार्क कर दिया अपने गुड को 30% हायर सीपी से। अगर उसका सीपी मान लो 100% ये सीपी है, तो उसने मार्कअप कर दिया उसने 30% ज़्यादा प्लस 30%, ठीक है, तो ये उसका 130% आपका एमपी हो जाएगा। और उस पर 10% का डिस्काउंट दे दिया, इसने 10% का डिस्काउंट दे दिया। अब बोले 10% कितना हुआ 13, अगर 130 में से 13 जाएगा तो 117% उसकी वैल्यू रह जाएगी। ये क्या हमारा एसपी, ठीक है। उसने बोला अगर उसको, अब इसको देखो ये सीपी है एसपी, तो यहाँ पे क्या है प्रॉफिट 100% की वैल्यू 117% होगी, तो प्रॉफिट क्या आपका, अब बोलोगे 17%। अब कहता है वो कि मेरे को 6.5% प्रॉफिट ज़्यादा चाहिए, तो 6.5 और ऐड कर लो, तो 9 प्रॉफिट पी डैश लगा देते, नया प्रॉफिट क्या हो जाएगा बोलोगे 23.5%, ठीक है। अब बोला तो मैं कितना डिस्काउंट दूं मार्कअप पे। अब अगर आपका मार्कअप 130% है, आपको अगर आपका प्रॉफिट परसेंट ये है तो आपका एसपी कितना हो जाएगा, आप बोलोगे 123.5% ये हो जाएगा। ये आपका एसपी है, ये आपका एमपी है, तो कितने का डिस्काउंट देना पड़ेगा, आप बोलोगे 6.5 का। ये कितना है 130 में से एक कितना 100 माइनस 6.5% कितने पे है, माइनस 6.5% का डिस्काउंट दिया आपने, कितने पे, आप बोलोगे 130% वैल्यू पे, ठीक है। तो इसने यही पूछा कितना परसेंट डिस्काउंट दिया मैंने, तो परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल, तो 00 से 00, तो 13 पंजे 65, ये आपका 5% का डिस्काउंट हो जाएगा। लेकिन मेरे को ये वाला तरीका तो आप सभी कर लोगे, लेकिन मेरे को आपको यहाँ एक खास चीज़ बतानी है। देखो एक सेकंड क्लियर कर देता हूँ मैं। आपने एक चीज़ नोटिस की, यहाँ से उसने मार्कअप किया, ये वाली चीज़ थी मार्कअप, रेड ले लेता हूँ मैं, ये वाला चीज़ थी मार्कअप, उसके बाद कुछ डिस्काउंट दिया और फाइनल में यहाँ से यहाँ क्या बचा, उसका प्रॉफिट बचा। तो हमें यहाँ से एक रिजल्ट पता चलता है, जो प्रॉफिट परसेंट होता है वो मार्कअप और डिस्काउंट का हमारा सक्सेसिव होता है। तो M minus D साथ में M upon D upon 100 percentage, ठीक है। यहाँ से भी हम प्रॉफिट निकाल सकते हैं। मार्कअप कितना था हमारा, आप बोलोगे 30%, डिस्काउंट कितना था आप 10%, 30 माइनस 30 मल्टीप्लाई बाई 10 अपॉन 100 परसेंटेज। यहाँ से 30 में से 10 जाएगा कितना बचा 20, और 00 से 00 कैंसिल आउट, 20 में से 3 जाएगा कितना है 17%। तो आपको यहाँ से भी पता चल गया प्रॉफिट आपका 17% है। अब इसने बोला प्रॉफिट क्या करना है, मेरे को 6.5% इंक्रीज़ करना है, तो 6.5 इंक्रीज़ कर देंगे, कितना है 23.5%।
ठीक है। नया प्रॉफिट, अगर आपका प्रॉफिट परसेंट 23.5 है, CP आपका 100% है, तो SP कितना हो जाएगा आपका 123.5। आपको डिस्काउंट कितना दे रहा है 6.5। लास्ट जब भी बताया था अभी ऐसे क्वेश्चन उसी तरीके से करना पड़ेगा। 6.5 का डिस्काउंट देना 130% पे, तो कितना परसेंट डिस्काउंट दिया आपने, आप बोलोगे 5% डिस्काउंट दिया, ऑप्शन नंबर 4। तो इस चीज़ को, एक रिजल्ट को याद रख लेना अगर आपको आगे काम आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोर्ड मास का 14 - 20। लास्ट वीडियो में मैंने बता दिया बोर्ड मास कैसे सोल्व करते हैं, देखना तो वहाँ चेकआउट कर सकते हैं। देखो 3 2 6 में से 18 को डिवाइड करोगे तो कितना बचेगा, यहाँ 3, अंदर 5 5 जो 25, तो 15 - 5 multiply by 4 bracket close, 14 - 20 multiply 7 minus अंदर क्या बच जाएगा, आप बोलोगे 20 में से 15 जाएगा तो माइनस का 5 3 माइनस माइनस 5 तो प्लस का 5 ब्रैकेट क्लोज, तो 5 और 3 8 में 7 जाएगा, माइनस का 1 मल्टीप्लाई बाय -20, यहाँ पे 14 है, कितना हो जाएगा 14 माइनस माइनस प्लस 20, कितना आ जाएगा 34, आपका आंसर आ जाएगा। सभी कर लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक सर्कल टच कर रहा है चार साइड क्वाड्रिलेटरल की, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल की साइड को टच कर रहा है ABCD मैंने मान ली, तो आपको पता है इसमें AB plus CD हमारा कितना होता है, आप बोलोगे BC plus AD। आपको पता है एक पॉइंट से अगर टेंजेंट डाली जाए तो इक्वल होती है, ठीक है। अगर इन सबको ऐड करोगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ देखा AB कितना दे रखा है 8.4 और CD कितना दे रखा है 5.6 और आपको BC 9.8 और AD बताना है। आपने देखा ये सारे 14 से कट रहे हैं, देखो 14 चौक 56 और 14 7 98, 14 6 84, तो 6 और 4 10, तो साथ में क्या जोड़ू कि 10 आ जाए, तो बोलोगे आप 3 जोड़ दो, तो मेरे को 3 का मल्टीपल चाहिए 14 का, तो 14 तो ये 42, सभी में पॉइंट लगा हुआ है तो इसमें पॉइंट है, इसमें पॉइंट है, इसमें पॉइंट है, तो इसमें भी पॉइंट लगा दो, 4.2 मेरा आंसर हो जाएगा। बाकी आप देख लो कैसे कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि क्या निकालना है, हमें 2x का होल क्यूब निकालना है माइनस 1/x का क्यूब, ठीक है। मैंने देख लिया यहाँ 2x चाहिए तो 2x को तो नहीं छेड़ रहा, तो x से डिवाइड कर दूँ मैं इस इक्वेशन को, तो 2x minus 8 minus 1/x is equal to 0, तो 2x minus 1/x कितना आ जाएगा 8। इसका आप क्यूब करेंगे तो 2x का whole cube minus 1/x का क्यूब क्या आ जाएगा आपका 2x minus 1/x का क्यूब माइनस 3ab, a क्या हमारा 2x, b क्या हमारा 1/x, साथ में x minus तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा और यहाँ 2x minus 1/x, ठीक है। इसको वैल्यू पुट करनी है, बस कुछ नहीं करना। 8 का क्यूब 512 प्लस में हमारा 3 x x cancel multiply by 2 और साथ में x minus 2x minus 1/x कितना आ गया हमारा 8, तो 512 प्लस 48 कितना आ जाएगा हमारा 560, हमारा 512 यहीं आ गया, तो इस ये तो वैसे भी कैंसिल होगा, तो 560 हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास tan theta मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta, 3 sine by cos is equal to 2√3, sine sine से साइन कैंसिल, तो कोस कितना आ गया √3/2।
√3 से √3 बन जाएगा ये, और √3/2 को √3/2 किस पे होता है, आप बोलोगे 30 डिग्री पे होता है, ठीक है। यहाँ पुट करना है 2 थीटा है, तो साइन 60 कितना हो जाएगा √3/2 का होल स्क्वायर माइनस ये 3 3 जा 90 हो जाएगा तो 0 हो जाएगा, ये हट गया, तो 2 मल्टीप्लाई बाई 3/4, यहाँ से 2 आ जाएगा, 3/2 आपका आंसर हो जाएगा, option number second. Next question देखो, हमारे पास एक सीपी दे रखा है आर्टिकल का 280 डिस्काउंट दे रखा है और एक ही लाइन में हमें गेन दे रखा है। आपको पता है MP by CP की रेशियो बन जाती है, तो 100 माइनस डिस्काउंट हो गया और 100 प्लस प्रॉफिट हो गया, ठीक है। प्रॉफिट कितना है 120 हो गया, सीपी क्या हो गया, रेशियो ले लेते हैं इन दोनों की, तो 100 माइनस डिस्काउंट 84 हो गया, तो काटोगे तो 12 से कितना जाएगा, 12 से 84 और 12 10, देखो 7 की कितना दे रखा सीपी 280 कितना है 40 टाइम्स, तो MP कितना हो जाएगा आप बोलोगे 40 टाइम्स, ठीक है, तो 400 आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास टाइम एंड वर्क से ए एंड बी एक सर्टेन काम को 18 और 30 दिन में करते हैं, ए 18 डेज़ में और बी हमारा 30 डेज़ में, तो इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा 90, 18 पंजे और 3 3 90, ठीक है। उसके बाद इन दोनों ने 5 दिनों तक काम किया, एक 5 काम करता है एक 3 काम करता है, तो दोनों मिलके 5 दिन में 8 काम कर देंगे, कितना काम हो गया तो 40 काम हो गया, बचा कितना काम आप बोलोगे 50 काम। ये काम कौन करता है, सी करता है, कितने दिन में करता है 15 दिन में, तो सी की एफिशिएंसी क्या होगी 15 काम 50 काम करता है, कितने दिन में 15 दिन में, तो काट लेते हैं 5 3 15 और 10, ये आप सी की एफिशिएंसी होगी। अब भी अब कह रहा है ए और सी को मिलके काम करना है 5/6 पार्ट सेम वर्क का, तो टोटल वर्क कितना हमारा 90, 90 का कितना काम करना है 5/6 पार्ट, और किस किस को करना है ए और सी को, ए की एफिशिएंसी है 5 और सी की कितनी है, ए की कितनी है 5 और सी की कितनी है, टोटल एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 5 जमा 10/3 कितना हो जाएगा ये 25/3, इसको यहाँ 25 3 ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई होके 25 छिक्का 150 और 5 3 15 और 1 0 ले लेंगे तो 150, ये पूरा कैंसिल, सिर्फ क्या बचा 9 बचा, ध्यान से देख लेना, ठीक है। ऑप्शन नंबर 3 आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ट्रायंगल सिमिलर दे रखे हैं, उनका एरिया है तो आपको पता ही है, जब ऐसा कंडीशन हो तो 135 अपॉन में 240 किसका स्क्वायर हो जाएगा, BC square upon EC square, BC square क्या हमारा 135 315 और 315 को दो बार लिख देंगे EF square और पॉइंट के नीचे 100 का स्क्वायर, ठीक है, पॉइंट था ना 0000 ऐसे लिख दिया मैंने, ठीक है। ये देखो 5 3 8 9, 5 3 8 9, 9 का डिविजन 9 से डिजिट समय तो 9 से डिवाइड होगा, काट लेते हैं, 15 से काटते हैं पहले, 15 निम 105, 15 निम 135 और 15 दिनों 30 और 15 एकम 15, और 9 से काटेंगे 9 3 27, 9 5 45, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं EF square multiply by 100 का स्क्वायर कितना आ गया हमारा 21 को क्या लिख सकते हैं 3/7 और 35 को बाई 7 5 35, 240 को क्या लिख सकते हैं 15 इंटू 16, क्योंकि 15 स्क्वायर 225, 225 प्लस 15 क्या होता है हमारा 240 ही होता है, तो 15 इंटू 16 लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने सब अगर पूरी इक्वेशन का रूट कर दूँगा मैं क्या आ जाएगा, EF multiply by 100 that is 2 बार 3 1, यहाँ 3 है और यहाँ पे 7 5 35 हो गया। यहाँ देखो 15 आए, 3 और 5 15, और एक 15 ये रहा, एक 15 ये रहा, तो एक 15 बाहर आ गया, 7 और 7 1 7 बाहर आ गया, और 16 से 4 बाहर आ जाएगा जब इसका रूट करोगे पूरी का, ठीक है। तो और यहाँ से EF 15 चौके 60, ठीक है, 15 चौके 60 लिख सकते हैं, और 0 से 0 कैंसिल, ठीक है। कितना बचेगा 7 6 42, क्या आ जाएगा 42 और 10 4.2 ऐसे लिख देंगे ना, तो ये आपका EF आ जाएगा। ध्यान से देख लेना कैसे कैलकुलेशन किया, जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारे पास कह रहा है ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है, C पे 90 डिग्री बना रही है हमारे, मैंने ये बना लिया A B और C, C पे 90 डिग्री है, ठीक है। बी AB हमारा 10 दे रखा है और AC हमारा 2 √10 दे रखा है, 2 √10 दे रखा है, ठीक है। AQ हमारा क्यू हमारा मिड पॉइंट है, AQ की लेंथ बतानी, क्यू हमारा मिड पॉइंट है BC का, ठीक है। तो ये इसके बराबर, तो देख लिया 90 डिग्री है तो पाइथागोरस थ्योरम की तो बात होगी होगी। पहले हम BC निकाल लेते, BC क्या आएगा 10 का स्क्वायर माइनस इस 10 का स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर माइनस 2 2 जा 4 मल्टीप्लाई बाई 10, 100 में से 10 जाएगा तो 60, √60, ये पूरा √60 आ जाएगा। तो इस वाले ट्रायंगल में जब हम लगाएंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, इस वाले ट्रायंगल में ये क्या आ जाएगा √60 बाई 2, AQ बताना, AQ square क्या हो जाएगा हमारा, AQ square हो जाएगा 2 √10 का होल स्क्वायर, साथ में क्या आ जाएगा √60 बाई 2 का होल स्क्वायर, यहाँ से क्या आ जाएगा 40 प्लस में 60 बाई 4 कितना हो जाएगा 15, that is 55। तो AQ क्या आ गया आपका √55, ऑप्शन नंबर A आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अतुल एक ब्रेड परचेज करके लाया 20 रुपये की, उसने 100 रुपये का नोट दिया तो उसे 80 रुपये वापस मिले, और शॉपकीपर ने उसे जो पैसे वापस दिए तो उसके पास कॉइन्स कितने कितने रुपीज़ के हैं, आप बोलोगे 2 रुपये का है और 5 रुपये का और 10 रुपये का, और कॉइन्स की रेशियो क्या है उनकी, एन क्या है, रेशियो मान लेते हैं, ठीक है। तो 5 और 4 और 10, तो उनके पास टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी उसके पास, आप बोलोगे वैल्यू हमारी 5 दूनी 10 और 20 और 10, ठीक है। हमको क्या हुआ ये यूनिट्स में कितना है 20 30 40, 40 यूनिट्स की वैल्यू कितनी आई आपकी, आपको 80 रुपीज़ वापस मिले तो आपको ट्वाइस मिला है, ठीक है। हमें बताना 5 रुपये के सिक्के कितने मिले, 5 रुपये के सिक्के कितने हैं 4, ये कॉइन की रेशियो चल रही है ना, कॉइन रेशियो है ये रेशियो, तो 4 यूनिट की वैल्यू बतानी मेरे को, तो 1/10 का रखा है तो 1/10 कर दो, यहाँ भी 1/10 कर दोगे तो कितना आ जाएगा 8 रुपीज़ आपका आंसर आ जाए 4 यूनिट का value, option number 3। Next question हमारा बोर्ड मास का है, तो क्या है 90 डिवीजन ऑफ करना है तो 120, उसके बाद ब्रैकेट सोल्व करो 11 डिवाइड बाई 4 ऑफ, अंदर क्या जाएगा 3 2 या 6 और 8 में से 3 गए 5 और 11 कितना जाएगा यहाँ से 6 और 5 11, ठीक है, 11 ब्रैकेट बंद, उसके बाद डिवाइड 3 3 जा 9, 3 2 जा 6 आ जाएगा यहाँ से, नेक्स्ट 90 अपॉन 120, यहाँ से कितना आ गया आपका 11 को 44 से डिवाइड किया, 11/44, साथ में 1/6, तो 11 4 ज़ा 44, 0 से 0 कैंसिल, 3 3 ज़ा 9, 3 4 ज़ा 12 और 3 2 ज़ा 6, आपका 4 4 ज़ा 16, 2 ज़ा 32, 1/32 आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, two equal sums were lent on simple interest 6% and 10%, ठीक है। दो इक्वल प्रिंसिपल है, उनको SI simple interest पे दिया गया 6% और 10%, ठीक है। The first sum was equal 2 years later than the second sum. जो पहला सम जो दिया गया, पहले प्रिंसिपल को जो दिया गया उसको 2 साल बाद रिकवर किया गया, ठीक है। और दोनों केस में अमाउंट क्या है 105। आपको समझाता हूँ मैं, देखो हमने दो सम लिए, एक प्रिंसिपल ये था, एक प्रिंसिपल ये था, ठीक है। दोनों को सिंपल इंटरेस्ट पे दिया, इसको 6% पे दिया, इसको 10% पे दिया, और इन दोनों के बीच में जो टाइम का जो गैप है वो 2 ईयर्स they रखा है, ठीक है। कि एक को जो the first sum was recovered 2 years later, जो पहले वाला जो सम है, ये वाला जो सम है, इसको 2 साल बाद रिकवर किया गया सेकंड वाले सम, इसको पहले रिकवर कर लिया गया, ठीक है। और दोनों केस में अमाउंट सेम है। देखो सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है आपका, PRT percentage upon 100 होता है, तो उस परसेंटेज लिख सकते हैं इसको हम, ठीक है। अगर प्रिंसिपल आपका कांस्टेंट है तो रेट और टाइम पे बात रह जाएगी, SI जो डिपेंड करेगा वो RT percent पे डिपेंड करेगा, RT percent पे। और आपको पता R अगर प्रिंसिपल कांस्टेंट है हमारा तो R 1/T time के इन्वर्स पे चलता है। अगर हम टाइम रेट की रेशियो देखें तो 6:10 है, तो टाइम की रेशियो इसके अपोजिट हो जाएगी, 10:6 हो जाएगा। तो आप काटोगे तो इसको 2 से 2 5 ज़ा 10 और 2 3 ज़ा 6, ठीक है। तो आपका यूनिट में कितना गैप आया, बोला कि 2 यूनिट का गैप आया। क्वेश्चन में कितना टाइम दे रखा इसने, यही बोला 2 साल बाद रिकवर किया, तो 2 ईयर्स they रखा है। तो एक यूनिट किसके बराबर आ गया, आप बोलोगे 1 ईयर के बराबर आ गई, तो 1 साल आ गया, यहाँ पे 1 ईयर आ गया और यहाँ पे भी 1 ईयर आ गया, ठीक है। तो आप कैसे निकाल सकते हो, तो यहाँ पे 3 है तो 3 ईयर आ गया, यहाँ पे 5 ईयर आ गया, 5 ईयर, 1 यूनिट की वैल्यू 1 है तो यहाँ 5 ईयर आ गया, यहाँ 3 ईयर आ गया। तो आपका RT percent कितना आ गया, सिंपल इंटरेस्ट क्या इतना आ गया, यहाँ से आएगा 6 5 30% है, यहाँ से भी 30%, तो कोई भी वैल्यू ले 30%। अगर आपका प्रिंसिपल अगर आपका 100% है, सिंपल इंटरेस्ट 30% है, तो अमाउंट कितना आ जाएगा, आप बोलोगे 130%। इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है, 1105, ये वाला दोनों में सेम है। और हमें बतानी है कि दोनों स्कीम में कितना, each scheme which was the sum of, जो हमारी हर स्कीम में कितना पैसा लगा, तो हमारे प्रिंसिपल लगा 100%। अगर 130 की वैल्यू 1105 है, अगर 130 की वैल्यू 1105 है तो हमें 100% की बतानी है। आपने देखा 13 से डिवाइड हो जाएगा, 0 से 0 काट लेते हैं, 13 के कितना जाएगा, 13 13 8 104 कर देते हैं और 13 5 65, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा 850 आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, option number second. Next question हमारे पास है ट्रिग्नोमेट्री से। आपको पता है जब भी a plus B हमारा 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री होता है तो tan A टेन भी क्या हो जाएगा आपका 1 हो जाएगा। तो मैंने देखा 12 और 78 यहाँ 1 हो रहा है, ये और ये 24 और 66 ये भी 90 होता है, यहाँ नीचे तो 1 आ जाएगा कट के। और ये देखो 45 माइनस अल्फा और 45 प्लस अल्फा, 45 45 90 और अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो ये भी 1 दे देगा कट के। तो यहाँ बचा 1 माइनस, आप देखा कोस 19 साथ में साइन 71 को क्या लिख सकता हूँ, 19 90 माइनस 19 साथ में मल्टीप्लाई क्या है सेक 19 प्लस कोसेक 71 को क्या लिख सकते हैं आप, 90 माइनस 19, यहाँ क्या हो जाएगा 1 माइनस कोस 19 और यहाँ क्या बना देगा ये भी कोस 19, तो 2 कोस 19 और साथ में ये क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई में 2 सेक 19। कोस 19 और सेक 19 ये क्या होते हैं, सेक 19 कोस 19 का अपोजिट होता है, ये इससे कैंसिल आउट होगा, तो 1 माइनस 4 कितना आ जाएगा -3 का, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है एरिया ऑफ सर्कुलर पार्क दे रखा है इतना, उसके बाहर एक विड्थ इतने वाइड पाथ बना रखा पार्क के और एरिया ऑफ पाथ बताना, ठीक है। एक सर्कुलर पार्क है उसके बाहर एक पाथ बना रखा 3.5 मीटर का, ठीक है। तो हमें एरिया दे रखा अंदर का और हमें बताना बाहर का एरिया, ठीक है। तो बड़े सर्कल में से छोटा सर्कल माइनस कर दूंगा, इस बड़े सर्कल में छोटा सर्कल माइनस कर दूंगा तो एरिया ऑफ पाथ आ जाएगा, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर, अंदर वाले सर्कल का कितना एरिया दे रखा है 12474, 22/7 are square, इसको 22 से कैंसिल आउट करेंगे तो कितना आ जाएगा 22 पंजे 110 और 22 छिक्का और 7 यूनिट डिजिट आ जाएगी, ठीक है। तो आर स्क्वायर कितना आ जाएगा हमारा यहाँ से 3500 प्लस साथ में 7 6 40 420 और 49, ये कितना आ जाएगा 9 6 और 9 3969, ठीक है। तो हमें यहाँ से are find करना है। अगर आप RRB NTPC और कोई और वीडियोस उठा के देखो तो मैंने कई बार सिखा दिया आपको स्क्वायर निकालना, तो कितना आ जाता, आ गया था 3969, ठीक है। तो ये 9 यूनिट डिजिट कौन देगा, या तो 3 का स्क्वायर देता है या फिर 7 का स्क्वायर देता है। तो लास्ट डिजिट तो मेरी 3 हो गई या 7 हो गई, और 39 से जस्ट पहले परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, आप बोलोगे 36 किसका है, 6 का, तो या तो 63 मेरा आंसर हो गया 67, लेकिन मेरे बीच में एक आंसर रहेगा 65। 65 का स्क्वायर मेरे को आसानी से निकालना होता है। 65 का स्क्वायर लास्ट वीडियो में बताया था ना, 5 के जिसकी यूनिट डिजिट 5 होती है उसका स्क्वायर कैसे करते हैं, 6 से नेक्स्ट डिजिट क्या है 7, तो 6 7 जो 42 और 5 का स्क्वायर पीछे लिखते थे 25, तो 42 25 से कम है ये वैल्यू, तो मेरा आंसर 63 हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको रब कर देता, ये चीज़ बस आपको समझाने के लिए थी। तो मेरा आर कितना आ गया यहाँ से, आप बोलोगे आर मेरा आ चुका है 63। उसके बाद अब मेरे को एरिया ऑफ पाथ निकालना है, तो पाई बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा r square, a square minus b square क्या आ जाएगा, पाई आर प्लस are और आर माइनस are, ठीक है। आप बोलोगे 22/7, ठीक है, बड़ा आर क्या आ जाएगा 63, बड़ा आर ये पूरा यहाँ से यहाँ तक कितने जाएगा, अंदर की वैल्यू 63 है तो बाहर 3.5 है और ऐड कर दूंगा तो कितना आ जाएगा आपको, आप बोलोगे 69.5 बड़ा आर आ जाएगा और छोटा आर कितना है मेरा 63, और माइनस करेंगे तो 3.5 ही रहेगा, तो यहाँ से कितना आ जाएगा 22/7 ये कितना आ जाएगा 129.5 मल्टीप्लाई बाई 3.5 को क्या लिख सकते हैं 7/2, 7 से 7 कैंसिल और 2 से 11, तो 11 की मल्टीप्लाई करनी है तो आपको पता है कैसे पीछे से शुरू हो जाते हैं 5 और फिर इन दोनों का सम 9 और 5 14 का 4 हासिल बचा 1, फिर 9 और 2 11 और 1 12, फिर उसके बाद 2 और 1 3 और 1 4 और 1, ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है 30A68 को 11 से डिविजिबल करना और a हमेशा बड़ा होना चाहिए b से। ठीक है, हमें ग्रेटेस्ट वैल्यू ऑफ b बतानी है। देखो 30A68B, आपको पता है 11 की डिविजिबिलिटी रूल क्या कहती है, इवन और ऑड प्लेसेस का जो डिफरेंस है वो आपका या तो 0 होना चाहिए या फिर आपका 1 होना चाहिए। तो यहाँ से आप क्या ऑब्जर्व करें तो आपका आ जाएगा a और a plus 11 minus कितना है b और 6, b plus 6 ये किससे डिविजिबल होना चाहिए 11 से, तो ये ऊपर से कितना आ जाएगा a minus B plus में 5 डिविजिबल बाई 11। जब ये वैल्यू 11 से डिविजिबल कब होगी, या तो ऊपर a minus B की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, आप बोलोगे 6, 6 और 5 11, ये 6 वो ये 5 होगी 11/11 हो जाएगा, तो ये डिविजिबल हो जाएगा कंप्लीटली। तो मैंने देखा कि a minus B मेरा कितना होना चाहिए, आप बोलोगे 6, a minus B मेरा कितना होना चाहिए 6, a हमेशा बड़ा होगा। तो ए की क्या क्या पॉसिबिलिटी है, 9 से शुरू कर लेते हैं, 0 से लेकर 9 तक कहीं भी जा सकते हैं। ठीक है, 9 से शुरू करते हैं, 9 में से क्या घटाओगे 6 आ जाए, आप बोलोगे 9 में से 3 घटा दो, उसके बाद 8 में से 2 घटा दो, 7 में से 1 घटा दो, उसके बाद 6 में से 0। तो ये 4 पॉसिबिलिटीज़ बन रही है, लेकिन मेरे को मैक्सिमम वैल्यू रखनी है बी की, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या है मेरी 3, यही मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैंने पहले इस डायग्राम बना लिया था कि टाइम वेस्ट ना हो। दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, एक बाहर वाला एक अंदर वाला। ठीक है, अंदर वाले का जो रेडियस है वो 12 गिवन है और बाहर वाले का जो रेडियस है वो 13 है। ये OBA 13 radius है, यहाँ भी 13 है। ठीक है, यहाँ भी 13 है और ये भी 13 है। उसके बाद AB हमारा डायमीटर है और BD हमारी टेंजेंट है, ये हमारी टेंजेंट है। ठीक है, स्मॉलर सर्कल को टच कर रही है। हमें बताना है AD की लेंथ, हमें ये ग्रीन वाली लेंथ जो बना रखी है, हमें ये वाली लेंथ बतानी है, ये वाली लेंथ। ठीक है, तो मैंने देखा सबसे पहले जो डायमीटर आ गया, तो डायमीटर बनते ही डायमीटर बन जाए जब भी आप समझ लिया करो, जब भी सेमी सर्कल में जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री का बनेगा। ठीक है, उसके बाद एक रेडियस और एक टेंजेंट, टेंजेंट की बात और रेडियस और टेंजेंट में जहाँ पॉइंट मिलता है वो भी 90 डिग्री बनाता है। तो मैंने देख लिया कि एक ट्रायंगल BOD और ट्रायंगल BAC, इस ट्रायंगल में ये वाला एंगल 90 डिग्री है, ये वाला एंगल 90 डिग्री, दो angle 90 degree, B angle common है, तो दो एंगल कॉमन तो तीसरा अपने आप इक्वल, ये इसके इक्वल, तो ये दोनों ट्रायंगल क्या होगी, सिमिलर होगी। जब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होगी तो मैं क्या बोल सकता हूँ यहाँ से BO by पूरा BA किसके बराबर हो जाएगा हमारा DO by DO by AC। तो ये क्या हमारा 13/26 कितना है DO आपका, ये DO कितना है आपका, रेडियस अंदर वाला रेडियस कितना आप बोलोगे 12, तो 12 अपॉन में AC, ये पूरा AC बाहर का ये वाली चीज़, तो ये कितना आया 1/2। तो यहाँ से AC कितना आ जाएगा आपको 24, ये 24, तो आप बोला ये 13 13 तो 13 और ये पूरा 26, ये 12 तो ये 24, ये 5 तो ये पूरा कितना हो जाएगा 10। तो ये अब इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं हम, इस ए सी और डी की ट्रायंगल, ACD में ये वाला डिग्री 90 डिग्री एंगल है, ये वाली ट्रायंगल ऐसे बना रहा हूँ मैं, ठीक है। ये सी है, ये ए है और ये डी है, ये 90 डिग्री एंगल है ये वाला कोने पे, ये 5 है, ये 24 है। तो मेरे को AD बताना, तो ये क्या है, AD hypotenuse है, AD square क्या हो जाएगा, आप बोलोगे 24 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, 24 का स्क्वायर 576 प्लस 5 का स्क्वायर 25, AD क्या आ जाएगा रूट 601। आपको होता है 576 किसका है, 24 का स्क्वायर, तो 24 से बड़ी वैल्यू आएगी क्योंकि 25 और ऐड हो रहा है, तो और 25 625 किसका स्क्वायर होता है, आप बोलोगे 25, 25 से छोटी वैल्यू होनी चाहिए और 24 से बड़ी होनी चाहिए। 24 से बड़ी एक ये वैल्यू है, ठीक है, एक ये वैल्यू है, ये वाली नहीं हो सकती, ठीक है, और 25 से छोटी चाहिए तो 25 से छोटी चाहिए, ये भी नहीं हो सकती, तो एक ही बची 24 से बड़ी और 25 से छोटी, तो 24.5 हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, ABC में एक सर्टेन सम को डिवाइड किया गया, ठीक है, उनकी एवरेज दी है 4520 और शेयर ऑफ ए is इतना ज़्यादा बी से, ठीक है। 10 2/3 की परसेंट क्या हो जाएगा हमारा 32/300, 300 को ऐसे लिख सकते हैं, इसको 4 से काट लेंगे तो 8/25, 8/4 2 8 32 और 25 नीचे कितना आ जाएगा 75। ए है ये बी है, ठीक है, अगर बी 75 है तो ए ज़्यादा है तो ये 83 हुआ। नेक्स्ट क्या बोल रहा है 33 1/3, ये तो 1/3 परसेंटेज सी से कम है। अगर ए और सी की बात करें, अगर सी हमारा 3 है तो बी 1 कम है तो ये 2 हो जाएगा, तो दोनों तरफ हमारा ए कॉमन है तो ए को इक्वल करना पड़ेगा, तो इस इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा 2 से और इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं 83 से, तो हमारी फाइनल रेशियो क्या आ जाएगी ए बी सी की क्या आ जाएगी 83 2 जा कितना हो जाएगा 166 और बी कितना हो जाएगा 75 2 जा, अब बोलोगे 150 और सी कितना हो जाएगा 83 3 जा 249। तो ये सम कितना आया, हमें बताना बी का शेयर, बी का शेयर क्या है 150, हमें बी का शेयर बताना, तो 150 आउट ऑफ कितना है ये, आप बोलोगे 250 और 150 हो गया 400, 400 प्लस 565, 565 हो गया यहाँ पे, ठीक है। ओवरऑल कितना हमारा 4520, ये एवरेज है, ठीक है, हमें टोटल लगाना तो 3 का। अब ये देखो ये इससे कितना गुना जा रहा है, अगर आप बोलोगे 5 9 से 45 होता है, लेकिन इसको 65 को भी 9 गुना कर दूंगा तो ये वैल्यू इससे बहुत बड़ी चली जाएगी। देखो 8 पे देखो, अगर इसको मैं 5 6 5 को 8 से मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या हो जाएगा, 500 को 800 मल्टीप्लाई करोगे तो आप बोलोगे 4000 रुपये आ जाएंगे। उसके बाद देखो 65 के 8 गुना है, 8 को मैं क्या लिख सकता हूँ, आप बोलोगे 4 और 2 लिख दो, क्यों लिखा मैंने इसे, देखो 65 दूनी 130, 130 इंटू 4, आपको 13 का टेबल आता है, 13 चौक 52, तो 520 और ऐड हो जाएगा 4520। आपने देखा नहीं कंप्लीट चला गया, तो किस पे जाएगा 5 8 पर जाएगा, ठीक है। उसके बाद 15 8 120, 1200 और 12 तिये 3600, ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप पे हमें फॉलो कर लीजिए PDF और अदर मटेरियल्स के लिए। अगर आपको कोई भी सजेशन देना है या फिर आपको कुछ भी कहना है तो आप प्लीज़ कमेंट करके हमें बता सकते हैं। Thank you very much.